सब ही रतनों में सर्वश्वेष्ट हीरे के बारे में जाने कुछ रोचक्तत थे रतन ज्योतिश अनुसार बेदाग स्वच हीरा शुक्रवार की पीड़ा शांत करता है माईयता है कि जो हीरा सभी गुणों से संपन हो और जल में डालने पर तेरता है बेग सभी रतनों में सरवश्वेश्ट होता है हीरे के बारे में रोचक तत्थे 1. हीरे के बारे में कहा जाता है कि हीरा जितना अधिक भारी होगा उतना ही वो लाबकारी भी होगा 2. हीरा बेहत मूल्यवान होता है लेकिन एक छोटे से दोश के कारण भी हीरे की कीमत में जमीन आसमान का अंतर आ सकता है राशी रत्न वरिशब तथा तुला राशी के जातकों के लिए हीरा धारन करना अच्छा माना जाता है कैसे करें हीरा धारन अंगूठी या हार के रूप में हीरा पहना जाता है जो तिशिय प्रभाव के लिए हीरा अंगूठी में जड़वा कर शुक्रुवार के दिन पहनना चाहिए हीरे के फाइदे 1. जो जातक व्यापा, फिल्म उद्योग तथा कलक्षेत्र में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो वे हीरा धारन कर सकते हैं 2. संबंधों में मदूर्ता के लिए विशेशकर प्रेम संबंधों को हीरा बढ़ाता है 3. शिक्षा संबंधित परशानी या विवाह में आती रुकावर्ट हो तो हीरा का धारन करना लाबकारी साबित हो सकता है स्वास्थ संबंधी लाब 1. हीरा धारन करने से आयू में व्रिद्धी होती है 2. मदूमिय तथा नेत्र रोगों से निजात दिलाता है 2. कई जोतिशी मानते हैं कि संटान विशेश कर पुत्र चाहने वाले स्तियों को हीरा नहीं पहनना चाहिए यह पुत्र संटान प्राप्ती में बाधक हो सकता है 3. हीरे के अन्य अउप्रत्न हीरा एक बेहत महंगा रत्न माना जाता है अगर जातक हीरा ना खरीद पाएं तो इस के स्थान पर जरकन, फिरोजा, ओपल या कुरंगी जैसे रत्न भी धारण कर सकता है यह सब ही उप्रत्न भी हीरे के सामान ही फल देते है